जय हिंद दोस्तों, जय जगन्नाथ। आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में आज की इम्पोर्टेंट करंट अफेयर को। आज की इस वीडियो में दोनों दिन की सभी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर को डिस्कस करेंगे। सो ये वीडियो को एंड तक देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। आज की डेट है फर्स्ट October 2023। आज की इम्पोर्टेंट करंट अफेयर को देख लेते हैं। यह है आज की important current affair. Question number one, 29 September is celebrated as which date? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 29 सितंबर को कौन से डेट के रूप में सेलिब्रेट की जाती है, कौन से डे के रूप में? सो याद रखना option B is the right answer, world heart day. World heart day रूप में जो कि 29 सितंबर को सेलिब्रेट की जाती है। और याद रखना ये डे क्यों सेलिब्रेट की जाती है? हार्ट, याद रखना हार्ट डिजीज जिसको और उसे कहती है कार्डियोवास्कुलर डिजीज। याद रखना हार्ट डिजीज उसे कार्डियोवास्कुलर डिजीज कहती है। और याद रखना ये ऐसा है कि इसका प्रिवेंशन एंड ग्लोबल इम्पैक्ट का अवेयरनेस करना इसका मेन एम से, इसका मेन एम इसका रखा गया है। याद रखना global impact and prevention cardiovascular disease का प्रिवेंशन के लिए इसका ये डे का अवेयरनेस फैलाने के लिए ये डे सेलिब्रेट की जाती है। इसका मेन एम है। और 2023 में इसका थीम रखा गया है use heart, use heart no heart. But according to the world heart world heart federation, world heart federation के अनुयायी world heart day, world heart day is not limited to a specific theme और टॉपिक। वर्ल्ड फेडरेशन के मुताबिक world heart day is not limited to a specific theme और टॉपिक। याद रखना इंपॉर्टेंट है। और यहाँ भी इम्पोर्टेंट डे देखेंगे, ये सभी सितंबर मंथ की इम्पोर्टेंट डे है। याद रखना September 1 to 7 national national nutrition week, September 2 world coconut day, September 5 national teachers day, September 8 international literacy day September 8 को, September 10 world suicide prevention day, September 11 national forest martyrs day, September 15 international day of democracy, September 15 को भी और एक डे है national engineers day. National engineers day याद रखना एम विश्वेश्वरैया का बर्थ डे को सेलिब्रेट की जाती है, जो कि एक फेमस इंजीनियर थे। September 16 international day for the prevention of ozone layer, September 16 को सेलिब्रेट की जाती है ओजोन लेयर डे के रूप में। इंपॉर्टेंट डे है याद रखना, जो कि हमारा जो लेयर है ट्रोपोस्फियर और उसके बाद जो स्ट्रेटोस्फियर है इसमें मौजूद है ये जो लेयर, याद रखना ओजोन लेयर। ये डे कौन सी डेट को सेलिब्रेट सेलिब्रेट की जाती है? सितंबर 16 को।
September 17 world world patient safety day, September 18 world bamboo day, September 21 international day of peace और सितंबर 21 को भी सेलिब्रेट की जाती है रेड पांडा डे के रूप में, याद रखना। सितंबर 22 को वर्ल्ड राइनो डे और रोज डे के रूप में भी सेलिब्रेट की जाती है। कैंसर फ्री डे के रूप में भी सेलिब्रेट की जाती है। September 23 international day of science language day, September 25 world pharmacist day और अंत्योदय डे के रूप में भी सेलिब्रेट की जाती है सितंबर 25 को। ये जितना भी मैंने डे, डे डिस्कस कर रहा हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि सितंबर मंथ में कोई भी एग्जाम सितंबर या फिर October, October नवंबर में जो एग्ज़ाम होने वाला है इसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। याद रखना करंट अफेयर टॉपिक में जितना भी डे रहे उसे बस आप एक ही बार बस ध्यान से सुन लेना और पढ़ लेना, क्योंकि ये डे इतना ही इम्पोर्टेंट हो सकता है। याद रखना बस एक ही बार सुन लेना और पढ़ लेना भी, एक ही दो बार पढ़ लेना, उसे याद, याद रह जाएगा। और मैं जो अभी डिस्कस कर रहा हूँ उसे भी याद रखना। सितंबर 25 वर्ल्ड फार्मासिस्ट डे के रूप में, अंत्योदय डे के रूप में भी सेलिब्रेट की जाती है। सितंबर 26 वर्ल्ड, वर्ल्ड कंट्रासेप्शन डे के रूप में सेलिब्रेट की जाती है। वर्ल्ड मैरीटाइम डे भी सेलिब्रेट की जाती है वही सितंबर 26 को। वर्ल्ड एनवायरनमेंट हेल्थ डे भी सेलिब्रेट की जाती है 26 सितंबर को। सितंबर 27 को world tourism day, world deaf day भी सेलिब्रेट की जाती है, वर्ल्ड डेफ डे। और सितंबर 28 को सेलिब्रेट की जाती है वर्ल्ड रैबिस डे। याद रखना ये एक इंपॉर्टेंट डे है, वर्ल्ड रैबिस डे। सितंबर 29 को वर्ल्ड हार्ट डे, अभी मैंने बताया world heart day, international day of awareness and food safety day भी सेलिब्रेट की जाती है सितंबर 29 को। और सितंबर 30 IT day, international translation day. So friend ये सभी डे को याद रखना इंपॉर्टेंट हो सकता है, कोई भी एग्जाम में ये ज़रूर पूछा जा सकता है, इसीलिए आप याद रखना ये सभी को। और next question number 2, Birangana, Birangana Durgavati tiger reserve is situated in which state? Birangana Durgavati tiger reserve is situated in which state? ये कौन सी स्टेट में स्थित है? सो याद रखना option C is the right answer, Madhya Pradesh. ये मध्य प्रदेश में स्थित है। याद रखना, ध्यान से सुनना, अभी जो मैंने डिस्कस कर रहा हूँ forest, forest and climate, climate change minister, याद रखना the union ministry of environment and forest and climate change declare has declared it as the seventh, declared it as the seventh tiger reserve of Madhya Pradesh.
ये जो प्लेस है ये वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व को, जो कि union minister and environment forest and climate change जो मिनिस्ट्री रहे उन्होंने, उसका नाम क्या है, वो जो union minister of environment and climate change Bhupendra Yadav, याद रखना भूपेंद्र यादव, जो कि हमारा environment and climate change ministry, उन्होंने ये, उन्होंने ये डिक्लेयर की है कि सेवेंथ टाइगर रिजर्व के रूप, रिजर्व के रूप में कौन सी स्टेट की, मध्य प्रदेश की। और ये जो कौन सी टाइगर रिजर्व है, याद रखना वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, उसे सेवेंथ टाइगर रिजर्व का मान्यता दी गई है, याद रखना। और मध्य प्रदेश में अब तक ऑलरेडी सिक्स टाइगर रिजर्व थे और सिक्स टाइगर रिजर्व के बाद ये वीरांगना दुर्गावती टाइगर, टाइगर रिजर्व को जो कि सेवेंथ, सेवेंथ टाइगर रिजर्व का मान्यता दी गई है। याद रखना एमपी में जो सिक्स टाइगर रिजर्व थे उसका नाम है कान्हा, सातपुरा, संजय दुबरी, पान्ना, पेंच, याद रखना ये सभी को, और बंधभगरा, याद रखना ये जो कि six tiger reserve already Madhya Pradesh में रहे, एमपी में रहे। और मध्य प्रदेश का सीएम की बात करें तो याद रखना उसका नाम है शिवराज सिंह चौहान, शिवराज सिंह चौहान। और गवर्नर है मंगू भाई चाचा भाई पटेल, मंगू भाई सी पटेल और मंगू भाई चाचा भाई पटेल। कैपिटल की बात करें तो भोपाल, याद रखना भोपाल। सो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next number three, in recent news, in recent news PM Narendra Modi has laid the foundation stone of a new stadium in which state? In recent news, अभी recently prime minister Narendra Modi has laid the foundation stone of a new stadium, एक न्यू स्टेडियम की कौन सी स्टेट में? Option C is the right answer, Uttar Pradesh. ध्यान से सुनना, ये उत्तर प्रदेश का वाराणसी में, वाराणसी में ये जो कि बनने वाला है ये स्टेडियम, ये ये न्यू स्टेडियम। और इसका प्रोजेक्ट, ये जो प्रोजेक्ट है 451 करोड़ की प्रोजेक्ट है। और याद रखना भगवान, ये स्टेडियम में भगवान शिव का, शिव से रिलेटेड रहे, उसका थीम रहे कौन सी, त्रिशूल, बेलापत्र और याद रखना डमरू, डमरू से बनाया गया है इसका थीम पर। याद रखना, बस इतना ही याद रखना कि ये जो नए स्टेडियम ये उत्तर प्रदेश में बनने वाला है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने फाउंडेशन स्टोन को एस्टेब्लिश की है, याद रखना उत्तर प्रदेश का वाराणसी में। सो याद रखना। Next number four, which warship, which, which warship participated from India, India in the first, India in the first India Indonesia Australia, ये एक trilateral maritime exercise, trilateral maritime exercise में कौन सी, कौन सी स्पेशल वारशिप जो कि पार्टिसिपेट की थी?
Option D is the right answer, INS Sahyadri. याद रखना आईएनएस सह्याद्री ये मुंबई में बनाया गया था, मुंबई में बनाया गया था। याद रखना आईएनएस सह्याद्री। अभी ये एक्सरसाइज याद रखना साउथ चाइना सी, और अभी एक एक्सरसाइज भी चल रहा है उसका नाम है याद रखना सिम्बेक्स। ध्यान से सुनना, सिम्बेक्स। अभी जो एक्सरसाइज चल रहा है किसके बीच, ये एक बाइलेटरल एक्सरसाइज, याद रखना ये एक बाइलेटरल एक्सरसाइज अभी चल रहा है साउथ चाइना सी में, और ये थर्टीन्थ एडिशन रहे अभी जो चल रहा है। और ये एक्सरसाइज का नाम क्या है, सिम्बेक्स। बस इतना ही याद रखना, इंपॉर्टेंट हो सकता है सिम्बेक्स जो कि इंडिया और इंडोनेशिया भी चल रहा है। और ये जो आईएनएस सह्याद्री रहे ये एक स्पेशल वारशिप जो कि यूज की गई थी इंडिया और इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया का ट्राइलेटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज में। बस इतना ही याद रखना, इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। Next question, question number 5, India got और own, India own its first gold medal in shooting on the second day of the nineteenth Asian, nineteenth Asian Games being played in which place और व्हिच कंट्री? इंडिया ने ओन की है first gold medal in shooting, shooting में on the second day of the nineteenth Asian Games, Asian Games being played in which place? ये कौन से प्लेस में ये हो रहा था, अनुष्ठित हो रहा था और अभी भी चल रहा है। और याद रखना ये, ये जो एशियन गेम रहे ये 23 सितंबर टू 8 October तक, October तक अनुष्ठित होगा। कौन सी प्लेस में, मैंने आपको बताई थी। Option D is the right answer, Hangzhou China. याद रखना ये है चाइना का हैंगजू में अनुष्ठित हो रहा है 23 सितंबर टू 8 October तक। और इंडिया का, इंडिया का इसमें 655 प्लेयर इसमें पार्टिसिपेट करी, याद रखना। और ध्यान से सुनना, शूटर रुद्राक्षी, अ, बला साहेब, याद रखना रुद्राक्षी बला साहेब पटेल, पटेल एंड, अ, ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमार, ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमार और Divyanesh Singh Panwar, Panwar won the gold medal, उन्होंने गोल्ड मेडल हासिल किया है इन मेंस, याद रखना मेंस 10 मीटर राइफल टीम में, याद रखना उन्होंने गोल्ड मेडल हासिल की है। और साउथ कोरिया ने सिल्वर मेडल हासिल की और इसके बाद रहे चाइना ने ब्रॉन्ज मेडल हासिल की। बस इतना ही याद रखना। और ये जो एशियन गेम, ये जो nineteenth edition, nineteenth edition Asian Games रहे कौन सी प्लेस में हुआ था? हैंगजू चाइना में ये अनुष्ठित हो रहा था 23 सितंबर टू 8 October तक। और इंडिया का करीब 655 प्लेयर इसमें पार्टिसिपेट करी। बस इतना ही याद रखना।
Next question, question number 6, who has been appointed as, who has been appointed as Japanese apparel, apparel retailer Onkyo, Onkyo as its first brand ambassador in India? इसका जो फर्स्ट ब्रांड एम्बेसडर इंडिया का किसने बने? ये जो ऑप्शन दिख रहा है इनमें से किसने जो कि फर्स्ट ब्रांड एम्बेसडर बने, कौन सी की Japanese apparel retailer Onkyo and its first brand ambassador बने? So option C is the right answer, Katrina Kaif. Katrina Kaif को जो कि अपॉइंटमेंट मिली है। और ये जो ऑप्शन ए देख रहे हो अनुष्का शर्मा, ध्यान से सुनना, अनुष्का शर्मा जो कि ओमियन फैशन, ओमियन फैशन ब्रांड डब्लू के एम्बेसडर बने। अभी रिसेंटली हमने डिस्कस की थी करंट अफेयर में। अनुष्का शर्मा ने जो कि ओमियन फैशन ब्रांड डब्लू की ब्रांड एम्बेसडर बने थे। और ये जो ऑप्शन बी देख रहे हो एम एस धोनी, याद रखना स्वराज, स्वराज ट्रैक्टर की ब्रांड एम्बेसडर बने अभी रिसेंटली। ऑप्शन डी जो देख रहे हो एस सोमनाथ, याद रखना ये तो आपको पता ही होगा, चीफ ऑफ इसरो, याद रखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question, question number 7, exercise Yudh. Exercise Yudh is conducted between India and which of the following country from September 25 to October 8 2023? जो कि ये एक्सरसाइज युद्ध अभी चल रहा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कौन सी कंट्री के साथ चल रहा है ये एक्सरसाइज अभी इंडिया और कौन सी कंट्री के साथ? सो याद रखना ये चल रहा है 25 सितंबर 25 टू October 8 तक चलेगा। याद रखना option C is the right answer, USA, United State America के साथ हो रहा है। ये अभी नाइनटीन्थ एडिशन रहे, याद रखना ये जो कि एक्सरसाइज युद्ध, याद रखना इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। और एक्सरसाइज, और एक एक्सरसाइज याद रखना जो कि इंडिया के साथ अभी रिसेंटली हुआ है, एक्सरसाइज वज्र प्रहार, याद रखना एक्सरसाइज वज्र प्रहार ये इंडिया और यूएसए के बीच हुआ है, इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है। Next question, question number 8, Giorgio Napolitano, Giorgio Napolitano has passed away recently, जो कि गुजर चुकी है। He was the former president of Italy and what is the capital city of Italy? याद रखना अभी रिसेंटली जो कि गुजर चुकी है उसका नाम है जियोर्जियो नेपोलिटानो और उन्होंने प्रेसिडेंट थे, याद रखना कौन सी की इटाली की। और बस इतना ही पूछा जा रहा है कि इटाली का कैपिटल कौन सी है। सो याद रखना option A is the right answer, Rome. Italy का कैपिटल रोम, याद रखना। और ये जो प्रेसिडेंट रहे उसका 98 एज में देहांत हुआ है, याद रखना। फॉर्मर प्रेसिडेंट था इटाली का, इटाली का कैपिटल रोम। और प्रेसिडेंट की बात करें तो अभी जो रिसेंटली करंट प्रेसिडेंट रहे उसका नाम है सेर्जियो माट्रे, माट्रेला, ऐसे ही नाम है सेर्जियो माट्रेला। और पीएम है जियोर्जियो मेलोनी, याद रखना प्राइम मिनिस्टर जियोर्जियो मेलोनी। सो।
Next question, question number 9, the Osiris Rex asteroid, asteroid mission is associated with which of the which space agency? The Osiris Rex asteroid mission, ये एक मिशन है कौन सी, कौन सी स्पेस एजेंसी की? ये जो ऑप्शन देख रहे हो इसरो, नासा या फिर रॉसकॉस्मोस, ये कौन सी? Option B is the right answer, NASA. याद रखना ये नासा का प्रोग्राम है, अमेरिका का प्रोग्राम है, याद रखना, जो कि ये एक न्यू प्रो-, न्यू, न्यूली एस्टाब्लिश की गई है उन्हीं के द्वारा, नासा के द्वारा, स्पेस एजेंसी के द्वारा। और ये जो रॉसकॉस्मोस देख रहे हो ये जो कि रशियन मून मिशन, याद रखना। Next question, question number 10, what is the China's next moon mission and it will be launch on 2024? 2024 में चाइना ने एक न्यू मून मिशन लॉन्च करेगा, उसका नाम क्या है? याद रखना option C is the right answer, Q Q, Q Q two, ऐसे ही उसका नाम है, ये उसका मून मिशन है क्यू क्यू टू, याद रखना। और ये जो ऑप्शन ए देख रहे हो चांगी 6, चांगी 7, चांगी 8, ये सभी भी चाइना मून मिशन, याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक। और ये जो ऑप्शन सी देख रहे हो क्यू क्यू टू, जो कि चाइना ने 2024 में लॉन्च करने का ये बात कर रहा है। और ये जो Chang'e 6 option A, option B Chang'e 7, Chang'e 8, ये सभी चाइना मून मिशन, पर ये 2024 के बाद यानी 2026 के 6 में ये लॉन्च की जाएगी, बस याद रखना। और हमारा इसरो यानी इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का जो सक्सेस के बाद ये नेक्स्ट मून मिशन कौन सी, कौन सी ईयर में आएगा और ये नेक्स्ट मून मिशन का नाम क्या है? और ये भी याद रखना, चाइना का साइंटिस्ट ने ऐसा ही एक क्लेम की है कि ऐसा है कि इंडिया का जो सक्सेस उन्हें बर्दाश्त नहीं हो रहा है। उन्होंने एक ऐसे ही क्लेम कर रहा है कि ये जो साउथ पोल पे लैंड किया चंद्रयान 3, उन्होंने ऐसा बता रहा है कि ये साउथ पोल पे लैंड नहीं की, ऐसे ही उनका दावा है, जो कि चाइना का साइंटिस्ट ने ऐसा ही क्लेम कर रहा है। और याद रखना, जिसमें नासा जैसे बड़े-बड़े, अ, मून मिशन ने कोई भी, कोई भी क्वेश्चन मार्क नहीं की, पर उन्होंने ऐसा ही कर रहा है, पता नहीं क्यों, क्यों उन्होंने ऐसा कर रहा है। सो याद रखना, जो कि ये जो इसरो का भी नेक्स्ट मून मिशन आएगा कौन से आएगा, याद रखना LUPEX, L A U P E X, LUPEX और लूनार पोलार एक्सप्लोरेशन 2024 या फिर टू, 2025 इसी ईयर के बीच लॉन्च की जाएगी। और ये याद रखना, ये जो कि जापानी, याद रखना जापान, जापान का स्पेस एजेंसी, उसका नाम है जाक्सा, जे ए एक्स ए, जाक्सा। जाक्सा के साथ मिलके ये प्रोग्राम डेवलप की है। याद रखना ये दोनों ने मिलके ये लॉन्च करेगा, इतना ही याद रखना। सो फ्रेंड, हमने ये जितना भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर डिस्कस की ये सभी को याद रखना, और वीडियो पसंद आया तो लाइक कर लेना और हमारे साथ सब्सक्राइब करके जुड़ जाना, क्योंकि इसी चैनल में एग्जाम रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस की जाती है। सो फ्रेंड, मिलता हूँ और एक ऐसा ही इंपॉर्टेंट जीके के साथ, important current affair, Indian current affair के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय जगन्नाथ।